नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मेथी मलाई लच्छा पराठा। ये बहुत ही मज़ेदार लगता है। वैसे जो हम मेथी के पराठे बनाते हैं उससे ये काफ़ी अलग है। इसमें हम मलाई डालेंगे। काफ़ी अच्छी तरह से मैं आपको ये पूरी वीडियो में बताऊंगी। इतना स्वादिष्ट लगता है। इसे आप दही के साथ खाएं, चटनी के साथ खाएं, बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो एक सबसे पहले एक बड़े बर्तन में हम डालेंगे दो कप गेहूं का आटा, एक चम्मच अजवाइन को मैं इस तरह से मसल कर डाल रही हूँ और एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो सिर्फ अदरक की पेस्ट डालें। एक कप एकदम ताज़ी मेथी अच्छे से धोई कटी हुई, एक चम्मच इसके अंदर नमक, आधी चम्मच इसके अंदर डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैं इसके अंदर डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर और फिर इसके अंदर मैं डाल रही हूँ यहाँ पर तिल। तो ये मैं डाल रही हूँ इसके अंदर दो चम्मच जितने और तीन कटी हुई हरी मिर्ची डाल रही हूँ और एक कप इसके अंदर ताज़ी मलाई डाल रही हूँ। तो जो दूध के ऊपर होती है ना वो वाली मलाई इसके अंदर हमें डालनी है। तो जो मेथी है उसे मैंने अच्छे से पानी से धोकर काट लिया था और मसाले और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब सबसे पहले हमें पानी नहीं डालना है। आटे के अंदर सारे मसाले, मलाई, मेथी सबको अच्छे से हमें मिला लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सबको अच्छे से मिला लिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा-थोड़ा करके पानी और आटा गूंदेंगे। तो यहाँ पर एक कप मैंने पानी लिया है, थोड़ा-थोड़ा कर कर पानी डालेंगे और आटा गूंदेंगे। आटा नहीं ज़्यादा नरम होना चाहिए और ना ही ज़्यादा सख्त, मीडियम आटा गूंद कर हमें तैयार करना है। और ये जो पराठे एकदम परतों वाले बढ़िया मज़ेदार बनते हैं। आप एक बार बनाएंगे इसे बार-बार ज़रूर बनाएंगे, इतने ये स्वादिष्ट लगते हैं। तो देखिए मैंने आटा गूंद कर तैयार कर लिया, ना ही ज़्यादा नरम है ना ही ज़्यादा सख्त है। अब इसमें से हम इस तरह से थोड़ा सा आटा ले लेंगे, जितना आपको पराठा चाहिए उस हिसाब से आप लोई बना लें। अब गैस को हम ऑन करेंगे, उसके ऊपर मैं तवा रख रही हूँ गरम करने के लिए। जब तक तवा गरम हो रहा है हम ये पराठा बेल लेते हैं। तो चकले पर सूखा आटा लगाते हुए मैंने ये रख दी है लोई। अब इसे हम बेलेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर जो लच्छा पराठा है थोड़ा सा मैं बड़ा ही बना रही हूँ क्योंकि इसमें हम अभी फोल्ड्स भी करेंगे इसलिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने देखिए इस तरह से इसे बेल लिया है। तो देखिए एकदम ज़्यादा पतला नहीं करना है, थोड़ा सा इसे मोटा रखिएगा। अब इसके अंदर हम लगाएंगे तेल। तो एक आधी चम्मच जितना हम तेल लगा लेंगे, अच्छे से पूरे में फैला लेंगे। उसके बाद फिर से सूखा आटा इस तरह से छिड़केंगे और हाथों की मदद से फैला लेंगे। अब इसकी हमें देखिए प्लेट्स बनानी है। उठाते हुए इसे देखिए जैसे हम वो पर्दे में कैसी होती है प्लेट्स, वैसे ही हमें इस तरह से करना है। आटे को जो ये रोटी है इसे उठाते हुए लपेटना है, जैसे मैं कर रही हूँ इसी तरह से करते हुए। अब इसका जो किनारा है उससे हमें गोल घुमाते हुए पूरा देखिए फिर से एक लोई की तरह बना लेना है और ये जो बचा हुआ किनारा है उसे बीच में जोड़ देना है। उसके बाद फिर से अब इसके ऊपर हम सूखा आटा छिड़केंगे और इसे हम बेलेंगे। तो बहुत ही बनाना आसान है और खाने में काफ़ी मज़ेदार लगता है। तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं मैंने सूखा आटा लगाकर इसे बेल लिया है।
तो हमारा ये जो लच्छा पराठा है वो बनकर तैयार है। ज़्यादा मोटा भी नहीं, ज़्यादा पतला भी नहीं, मीडियम। तवा अच्छा गर्म हो चुका है, मैंने पराठा डाल दिया है। अब आप इसके ऊपर तेल लगाए, घी, मक्खन जो आपको पसंद हो उसे लगाते हुए अच्छे से एकदम बढ़िया ऊपर से ब्राउन कलर का हो जाए, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी, तब तक आप इसे सेक लीजिए। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया और जैसे जैसे आप इसे सेकेंगे ना, इतनी बढ़िया खुशबू आएगी ताज़ी मेथी की। तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया परतों वाला हमारा ये लच्छा पराठा देखिए तैयार है। अब मैं आपको इसे चकले पर ले ले रही हूँ और इसकी परतें दिखाऊंगी। देखिए थोड़ा सा इस तरह से हाथों से घुमाएंगे, देखिए कितनी बढ़िया हमारी परतें तैयार हुई है। अब इसे हम प्लेट में रख देंगे और इसी तरह से सारे बनाएंगे। तो सबसे पहले आपको बेल लेनी है, जितनी आपको लोई लेनी है उसके ऊपर तेल लगाकर, सूखा आटा लगाकर उसे प्लेट्स बनाकर बेल ले। फिर सूखा आटा लगाकर इसे फिर से बेल ले और इसे फिर घी, तेल या मक्खन से सेक ले। तो लीजिए हमारे ये जो मेथी मलाई लच्छा पराठा है बनकर तैयार है। इसे आप चटनी के साथ खाएं या फिर दही या फिर रायता, सभी के साथ बहुत ही बढ़िया लगते हैं, एकदम बढ़िया परतों वाले ये लच्छे पराठे। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।